Hello everyone, welcome to Commerce Adda 247। My name is Aman Mehta और आज हम पढ़ने वाले हैं डिबेंचर्स को दोबारा से। आई होप आप लोगों ने पहली वीडियो देख ली होगी जिसके अंदर हमने डिबेंचर्स के बेसिक्स पढ़े हैं और उसके अंदर जो चीज़ें हमने पढ़ी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। लेकिन आज का जो टॉपिक है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये वो टॉपिक है जिसके अंदर से हम क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, जिसके अंदर से हम वो सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं जो पेपर में सच में ज़्यादा पूछी जाती हैं। अगर मुझसे कोई पूछेगा सबसे ज़्यादा क्या पूछा जाता है तो आज का टॉपिक। तो एंड तक ज़रूर देखिए इस वीडियो को और अच्छे से पढ़िए। आज बहुत ही ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है क्योंकि इलेवेंथ का भी थोड़ा सा पोल खुलने वाली है आपकी कि आप लोगों को आता है या नहीं आता, आपने सही से पढ़ा या नहीं पढ़ा। चलिए, तो आज का टॉपिक क्या है सर, इतना एक्साइटमेंट बना दिया है आपने तो सर एक बार बता ही दो। तो बेटा आज का टॉपिक है issue of debenture with redemption point of view. ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो आ, सर अभी तक हमने पिछली क्लास में देखा था, सर आपने बताया था issue of debenture बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे शेयर्स की करते थे एंट्रीज, बिल्कुल वही एंट्रीज है, बस शेयर हटा करके डिबेंचर लिखना है। बिल्कुल भाई बिल्कुल सही। लेकिन ये टॉपिक अलग है। यहाँ पे क्या पॉइंट आ रहा है, यहाँ पे पॉइंट क्या आ रहा है भाई, यहाँ पे आ रहा है with redemption point of view. Sir ये कौन सा पॉइंट ऑफ व्यू है? देखो बेटा पहली तो बात समझो कि ये है क्या कि बेटा एक चीज होती है इशू और एक होता है रिडेम्पशन या रिडीम करना। रिडीम करने को बोलते हैं रिडेम्पशन, ठीक है। इशू करना और रिडीम करना। इशू का मतलब क्या कि मैंने डिबेंचर दिया और पैसा मिला, ठीक है। रिडेम्पशन का मतलब क्या कि जो डिबेंचर इशू किया था अब वो वापस ले रहा हूं, पैसा लौटा रहा हूं। तो क्या हुआ बेटा, ये बिल्कुल अपोजिट हुए दोनों। क्या हुए, बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट हुए, ठीक है। अब यहां पर जब हम इशू कर रहे हैं, कह रहे हैं एंट्री तो इशू की ही करनी है, एंट्री तो इशू की ही करनी है, लेकिन किसको ध्यान में रखते हुए, रिडेम्पशन को ध्यान में रखते हुए। सर पहले क्यों नहीं बताया फिर आपने? तो बेटा वो बेसिक था, वो एंट्रीज पता होनी बहुत जरूरी है। तो आज मैं इसलिए ये चीजें बता रहा हूं, क्यों? क्योंकि पहले बेसिक जब कवर होता तब हम एक और एंगल और कॉन्सेप्ट हम दिमाग में जोड़ते हैं, ठीक है। तो यहां पर जरूरत क्यों पड़ी कि रिडेम्पशन पॉइंट ऑफ व्यू को देखना जरूरी है? यहां पे जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जब हम रिडीम करते हैं, जब हम रिडीम करते हैं किसी सिक्योरिटी को, जैसे इशू के टाइम पे, इशू के टाइम पे पार, प्रीमियम, डिस्काउंट पे हम डिबेंचर को इशू कर सकते हैं, सेम यहां पर भी हम पार, प्रीमियम और डिस्काउंट पर रिडीम नहीं कर सकते बेटा, डिस्काउंट पर, पार और प्रीमियम पर कर सकते हैं, ठीक है, पार और प्रीमियम पर। अब आप खुद सोचो कि आपने इशू किया जब डिबेंचर, तो आपने बोला सौ रुपये दे दो, एक डिबेंचर ले लो, और जब रिडीम होगा, पाँच साल बाद रिडीम होगा, तो मैं आपको सौ रुपये दे दूंगा। वो कहते हैं ठीक है चलो इंटरेस्ट तो मिल ही रहा है। हमने बोला कि चलो जब रिडीम करूंगा तो मैं मान लो आपको एक सौ दस रुपये दे दूंगा, हम कहेंगे इंटरेस्ट तो मिल ही रहा है, दस रुपये भी एक्स्ट्रा मिल रहा है, वाह। प्रीमियम का मतलब देखो यहाँ पे इशू के टाइम पे जो प्रीमियम होता है उससे कंपनी का फायदा होता है, और रिडीम के टाइम पे जब प्रीमियम पे रिडीम किया जाता है तो इससे डिबेंचर होल्डर का फायदा होता है क्योंकि उसको एक्स्ट्रा पैसा मिल रहा है। प्रीमियम का मतलब होता ही एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा पेमेंट अब चाहे वो कंपनी कर रही है या फिर वो डिबेंचर होल्डर कर रहा है, इट डिपेंड्स, ठीक है। लेकिन अगर आप सोचो सौ रुपए की चीज, मैंने सौ रुपए का डिबेंचर इशू करा, मैंने बोला कि भाई पांच साल बाद आप नब्बे रुपए ले लेना, वो कहेंगे इंटरेस्ट तो ठीक है लेकिन क्या फायदा हुआ, इंटरेस्ट भी, इंटरेस्ट मिला करके सब बराबर पड़ गया हमारा, तो कुछ भी फायदा नहीं हुआ, क्यों लूँ मैं डिस्काउंट पे, है ना, क्यों रिडीम करवाऊँ मैं डिस्काउंट पे। तो बेटा डिस्काउंट पे कोई भी भला इंसान नहीं करता रिडीम, क्योंकि भाई डिबेंचर होल्डर मानेगा ही नहीं, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल से बेसिक्स हैं, इसलिए हम पार और प्रीमियम की बात करते हैं रिडेम्पशन के टाइम पे, ठीक है। अब पॉइंट ये है कि सर फिर भी अभी तक ये समझ नहीं आया कि रिडेम्पशन पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में क्यों सोच रहे हैं जब हम इशू कर रहे हैं। तो, तो भाई पॉइंट ये है कि जब आपने सौ रुपये लिए और आपको सौ रुपये देने हैं तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं है सर, और जितने पैसे थे उतने वापस कर दिए, बराबर। इंटरेस्ट दे रहे हैं क्यों? क्योंकि जब तक उनका पैसा अपने पास रहेगा वो तो इंटरेस्ट हमें झेलना पड़ेगा ना, ठीक है। और अगर मैंने एक साल रखा तो एक साल के लिए परेशान रहूंगा मैं, मतलब एक साल के इंटरेस्ट दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। वो हाथों हाथ मैं कमा भी तो रहा हूँ उनका पैसा लेकर के, डिबेंचर होल्डर का पैसा लेकर के मैं कमा रहा हूँ, और उस कमाई में से मैं इंटरेस्ट भी साथ साथ माइनस करता हुआ चला जा रहा हूँ, क्योंकि इंटरेस्ट जो है वो उसी साल की कॉस्ट है, उसी साल का एक्सपेंस है, और इनकम में से जो इंटरेस्ट <clears throat> जो डिबेंचर इशू करने पे जो हमें पैसा मिला उस पैसे को यूज करके जो मैंने कमाई करी उसमें से इंटरेस्ट तो मैं निकाल ही सकता हूँ, ठीक है सर, निकाल सकते हो। और फिर मुझे यही सौ रुपये वापस करने तो बढ़िया तो है, कोई दिक्कत, लेकिन आप खुद सोचो कि जितना मैंने डिबेंचर का पैसा लिया उससे ज्यादा मुझे पे करना पड़े, तो यहां पर प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि भाई आप खुद सोचो कि जब आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो अपनी इनकम में से, जो भी आपने पैसा यूज किया है डिबेंचर होल्डर का, तो उसको यूज करके आपने इनकम क्रिएट करी, उसमें इंटरेस्ट दिया, यहां तक तो सारी बात ठीक चल रही थी, लेकिन आपके दिमाग में एक टेंशन बनी हुई थी। क्या टेंशन बनी हुई थी कि भाई इनको दस रुपए एक्स्ट्रा देने हैं, दस रुपए एक्स्ट्रा देने हैं, कहां से दूंगा, कहां से दूंगा, कैसे कैसे कैसे, ये चीजें दिमाग में आ रही होंगी, ठीक है। अब यहाँ पे बात समझ में आएगी सर दस रुपए की टेंशन है ना, क्योंकि सौ रुपए लिए तो सौ रुपए वापस करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेंशन है दस रुपए एक्स्ट्रा जो देने हैं। बिल्कुल सही बात है सर, टेंशन क्यों है बेटा? आपने इसके पीछे एक कॉन्सेप्ट है, अकाउंटिंग कंसेप्ट है हमारा, अकाउंटिंग में आपने पढ़ा होगा, अकाउंटिंग जो क्लास इलेवेंथ में आप पढ़ते हो, पढ़ते हो बताओ भाई, पढ़ते हो, पढ़ी थी। देखो इसके अंदर एक चीज हमें पढ़ाई गई थी, वो है हमारा प्रूडेंस कॉन्सेप्ट। प्रूडेंस कंसेप्ट हमें क्या बताता है? प्रूडेंस कंसेप्ट हमें ये बताता है कि फ्यूचर में जो भी हमें नुकसान दिख रहे हैं कि ये नुकसान हो सकता है, एक्सपेंस हो सकता है, उसको आज ही हम रिकॉर्ड करेंगे। कब रिकॉर्ड करेंगे बेटा? आज ही हम रिकॉर्ड करेंगे।
लेकिन अगर फ्यूचर की कोई इनकम है, प्रॉफिट है, दिख रहा है, आँखें बंद कर लो, नहीं, क्योंकि हम प्रूडेंस कंसेप्ट के हिसाब से ये मानते हैं कि हमसे ज़्यादा बैड लकिया कोई है ही नहीं, हमसे ज़्यादा बैड लक किसी का हो ही नहीं सकता कि अगर फ्यूचर में कुछ नुकसान है वो तो अपना ही होगा, ठीक है। और इसी कंसेप्ट की वजह से बेटा प्रोविजंस और रिजर्व बनाए जाते हैं, पता है आपको। और इसी कंसेप्ट की वजह से अब जो दस रुपए एक्स्ट्रा हम डिबेंचर होल्डर को पांच साल बाद देंगे वो तो श्योर है ना भाई, हमने एग्रीमेंट किया है, हमने क्या करा, हमने जब आ, क्या हमने प्रोस्पेक्टस इशू करा था, तो जब डिबेंचर इशू करने के लिए हमने प्रोस्पेक्टस इशू करा था, वो एग्रीमेंट था, उसमें सारी टर्म एंड कंडीशन थी, उसमें बताया गया था कि पाँच साल के लिए हम ये पैसा ले रहे हैं, पाँच साल बाद आपको लौटा देंगे, जब लौटाएंगे तो आपको दस रुपये एक्स्ट्रा देंगे। तो जिस दिन मैंने ये डिबेंचर इशू करे उस दिन ही मैंने फिक्स कर ली कि भाई दस रुपये तो एक्स्ट्रा जाएंगे ही जाएंगे। तो ये क्या है, loss on issue of debenture, यानी जिस दिन मैंने इशू कर दिया उसी दिन ये लॉस माना जाएगा, उसी दिन रिकॉर्ड हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? ठीक है। तो ये प्रूडेंस कंसेप्ट ही है जो ये वाला टॉपिक हमारे सामने लेकर आया कि भाई फ्यूचर के फ्यूचर के फ्यूचर के एक्सपेंसेस आज ही रिकॉर्ड कर, आज ही रिकॉर्ड करो, ठीक है। ये चैप्टर थ्री अगर आपने पढ़ा होगा आपकी इलेवेंथ क्लास के अकाउंटिंग, उसके अंदर चैप्टर थ्री के अंदर प्रूडेंस कंसेप्ट था। बेटा बहुत बढ़िया कंसेप्ट है, मेरे मतलब अकाउंटिंग का वन ऑफ द बेस्ट मुझे टॉपिक लगता है थियोरेटिकल, क्योंकि ये हमें बताता है कि फ्यूचर में बुरा होने वाला तैयारी कर लो, और जब हम तैयारी कर लेते हैं बुरा हो गया तो हम तैयार हैं, और बुरा नहीं हुआ तो वो पैसा बच गया ना अपने पास, सेविंग्स हैं, हम फाइनेंशियली स्ट्रांग हो चुके हैं। इस कंसेप्ट की वजह से हर बिजनेस फाइनेंशियली स्ट्रांग होकर के चलता है। तो सेम आप अपनी लाइफ में भी लगा सकते हो, रियल लाइफ में, ठीक है। आई होप आपको पूरा रीजन समझा दिया गया रिडेम्पशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्यों कर रहे हैं और क्या नया होने वाला है। तो चलिए यहाँ पे कॉम्बिनेशन बनाते हैं। इशू हम कर सकते हैं पार पे, प्रीमियम पे, ठीक है, पार पे, प्रीमियम पे, डिस्काउंट पे। और रिडेम्पशन हम क्या करेंगे बेटा, पहला कॉम्बिनेशन पार पे इशू करा, पार पे रिडीम, प्रीमियम पे इशू करा, पार पे रिडीम, डिस्काउंट पे इशू करा, पार पे रिडीम। बेटा जब जब पार पे रिडीम हो रहा है तो टेंशन है क्या, एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ रहा है क्या? नो, कोई भी पैसा नहीं देना पड़ रहा। तो ये तो नॉर्मल एंट्रीज होंगी, ठीक है, नॉर्मल जर्नल एंट्रीज।
ये तो नॉर्मल जर्नल एंट्रीज होंगी। पॉइंट यहाँ पे आता है कि जब पार पे इशू कर रहे हैं लेकिन प्रीमियम पे रिडीम करना है, टेंशन। प्रीमियम पे इशू कर रहे हैं, प्रीमियम पे रिडीम कर रहे हैं, टेंशन। डिस्काउंट पे इशू कर रहे हैं और प्रीमियम पे रिडीम करना है, महा टेंशन। ठीक है, तो ये छह केसेस बनते हैं जिसको अभी हम देखने वाले हैं। अब भी सारी की सारी जर्नल एंट्री एकदम गर्मा गर्म। तो सबसे पहले शुरू करते हैं केस नंबर वन, जहाँ पे हमने इशू कैसे करा बेटा, इशू करा हमने पार पे, ठीक है, और रिडीम भी कर रहे हैं हम पार पे। पहले तीन केस तो बोरिंग लगेंगे आपको, कहेंगे अरे वही तो है जो सर आपने पहले बताया हुआ है। तो भाई देखो, पार पे रिडीम कर रहे हैं, क्या इसकी टेंशन है? जब टेंशन नहीं तो एंट्री नहीं, तो सिर्फ और सिर्फ किसकी बेटा, इशू जो हम कर रहे हैं पार पे, इसकी एंट्री होगी। क्या एंट्री होती है? ठीक है, दो एंट्री होती है सर। जब पैसा आता है तो बैंक अकाउंट बढ़ता है, bank account debit to debenture application and allotment account. Sir ये कौन सा अकाउंट है बेटा? एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट अकाउंट जब हम लमसम पे इशू करते हैं तो नॉर्मली आपको यहाँ पर इंस्टॉलमेंट पे एंट्रीज देखने को नहीं मिलेंगी। ये वाला जो टॉपिक है इसके अंदर आपको लमसम वाली एंट्री देखने को मिलेंगी। तो पहली एंट्री तो ये होगी, जब इंसान अप्लाई करेगा तो वो पैसा देगा, कहेगा भाई एप्लीकेशन का पैसा दिया, अलॉट कर दो। ठीक है, पहली एंट्री है। दूसरी एंट्री क्या होगी? दूसरी एंट्री होगी भाई ये debenture application and allotment account credit हुआ था अब डेबिट हो जाएगा, क्योंकि इसका पैसा कहाँ पे ट्रांसफर हो रहा है बेटा, ड्यू की एंट्री है ये, ये ट्रांसफर हो रहा है परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट में। जितने भी परसेंट है वो परसेंटेज आगे लिख लेना आप। कोई दिक्कत क्या? कोई दिक्कत नहीं है, पार पे तो ऐसे ही होने वाला है। पहला केस डन। दूसरा केस नंबर टू, जहाँ पर हम इशू कर रहे हैं, इशू कर रहे हैं हम प्रीमियम पे। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा अमाउंट लेना शुरू कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और हम रिडीम कर रहे हैं बेटा पार पे, कोई tension? No tension, no entry. जिस दिन ये प्रीमियम पे रिडीम हो गया उस दिन हमें रिडेम्पशन पॉइंट ऑफ व्यू लाना पड़ेगा, यानी लास्ट के तीन केसेस में। ठीक है, तो मान लो कि भाई यहाँ पे जो इशू कर रहे हैं हम, इशू कर रहे हैं मान लो सौ प्लस पाँच रुपये, यानी एक सौ पाँच, तो पाँच रुपये क्या है, प्रीमियम है। तो पहले बैंक अकाउंट से पैसा आया, Bank account debit to debenture application and allotment account. आपको कई जगह सिर्फ एक एंट्री देखने को भी मिल सकती है, सीधे बैंक टू डिबेंचर, वो भी हो सकता है, वो भी गलत नहीं है अगर एक ही साथ एंट्री हो रही है तो, ठीक है ना, वो भी गलत नहीं है। ओके चलो, क्या बेटा 105 और 105, पैसा तो 105 रुपये आया ना, पहली एंट्री। दूसरी एंट्री क्या होगी? दूसरी एंट्री होगी debenture application and allotment account to percentage debenture account to जो प्रीमियम रिसीव हो वो सिक्योरिटीज प्रीमियम होता है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे 105 रुपये कहाँ गए बेटा? 100 रुपये डिबेंचर में और 5 रुपये सिक्योरिटीज प्रीमियम में। हमेशा ध्यान रखो, कोई भी हालात हो, कोई भी हालात हो, चाहे प्रीमियम चाहे पार चाहे डिस्काउंट, परसेंटेज डिबेंचर अकाउंट के अंदर फेस वैल्यू ही आएगी। ओके, तो ये सारी चीज़ें हो गई। सर बोर हो रहे हैं, ये तो हमें आता है, रुको जरा सब्र करो, एक केस और कर लो, उसके बाद चौथे केस से मजा आ जाएगा। ठीक है, केस नंबर थ्री, जब हम इशू कर रहे हैं डिस्काउंट पे, डिस्काउंट पे इशू कर रहे हैं और रिडीम कर रहे हैं बेटा पार पे, no tension no entry. Okay, तो भाई डिस्काउंट पे इशू कर रहे हैं तो कितना डिस्काउंट, मान लो सौ रुपये का डिबेंचर था और चार रुपये डिस्काउंट यानी नाइन्टी सिक्स में इशू कर रहे हैं। ठीक है, नाइन्टी सिक्स में इशू कर रहे हैं। पहली entry bank account debit to debenture application and allotment account, कितना बेटा नाइन्टी सिक्स रुपीज़ आया, नाइन्टी सिक्स रुपीज़ आया। दूसरी entry debenture application and allotment account debit to, एक मिनट एक मिनट, अब डिस्काउंट दिया है ना बेटा, डिस्काउंट दिया है तो एक्सपेंस है ये, एक्सपेंस क्या होगा, डेबिट होगा। इश discount on, discount on issue of debenture account debit, ठीक, to percentage debenture account. मैंने आपको बताया कि चाहे कोई भी हालात हो, जो फेस वैल्यू है सौ रुपये बेटा वो यहाँ पे आएगी ही आएगी। ठीक है, नाइन्टी सिक्स आए और चार रुपये क्या हो गया बेटा, डिस्काउंट हो गया। इजी है, बहुत ईजी है। अब आएगा मजा, खेल शुरू। केस नंबर फोर, ठीक है, खेल शुरू तो कलर चेंज करते हैं। Case number four, case number four क्या है कि भाई हमने इशू किया पार पे, यानी सौ रुपये, और हम रिडीम कर रहे हैं कैसे बेटा, प्रीमियम पे। प्रीमियम क्या बेटा, एक सौ दस रुपये लौटाएंगे। क्या हो गया बेटा, दस रुपये की टेंशन, और जिसकी टेंशन उसकी एंट्री। तो पहली एंट्री बैंक अकाउंट डेबिट, इसमें कोई भी चेंज नहीं है बेटा, पहली एंट्री नॉर्मल होगी। और हम कर क्या रहे हैं बेटा, इशू कर रहे हैं, तो इशू की एंट्री कर रहे हैं दस रुपए को। अभी देखते हैं क्या होगा। आपको देखो सबसे बढ़िया ट्रिक क्या है इसकी, जब भी आपको रिडेम्पशन पॉइंट ऑफ व्यू से प्रीमियम पे रिडीम हो रहा है उसके टाइम पे कुछ करना होता है, ठीक है, उसके टाइम पे कुछ करना होता है बेटा, तो आपको नॉर्मली इशू के हिसाब से ही सोचना है। बस यहाँ पे एक इसकी वजह से, इस दस रुपए की वजह से एक डेबिट एक्स्ट्रा होगा, एक क्रेडिट एक्स्ट्रा होगा, तो डेबिट और क्रेडिट में एक एक लाइन एक्स्ट्रा छोड़ के चलो, बाकी जैसे आप इशू का एंट्री करो तो बिल्कुल वैसे ही करो। चलो अभी दिखाते हैं। तो हम तो ला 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 वो बिल्कुल ऐसे मस्त जोन में थे, अपने अपना आराम से काम कर बिना टेंशन के, ठीक है, मस्त एकदम। तो लिखा to debenture application account, application and allotment account, पैसा तो सौ रुपये आया। ये तो बेटा ओवर थिंकिंग है, प्रूडेंस की वजह से ओवर थिंकिंग है। हे भगवान दस रुपये एक्स्ट्रा देना पड़े, चलो आज ही एंट्री कर लेते हैं, होता ना ओवर थिंकिंग करते हैं। चलो अब दूसरी एंट्री, फिर ये debenture application and allotment account, debenture application and allotment account debit to percentage debenture account, सौ रुपये, सौ रुपये, यही तो होना था पार के हिसाब से। फिर एकदम से घंटी बजी, ये हमने एंट्री पूरी कर दी, अपना काम पूरा कर चुके हैं हम, अब सिर्फ इस टेंशन की एंट्री करो। चलो भाई कलम बदलते हैं, क्या एंट्री होगी बेटा। देखो बेटा अब ये समझ लो, अगर ये समझ लिया तो फिर case number five, case number six थोड़ा और इजी हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो दस रुपए की टेंशन है, और ये टेंशन किस वजह से हुई, अगर आज मैं ये इशू ना करता तो ये दस रुपए का नुकसान ना होता, जैसे इशू करा वैसे ही नुकसान।
ठीक है, एक्सपेंस है ना, और एक्सपेंसेस और लॉसेस को क्या करना पड़ेगा बेटा, आज ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा। एक्सपेंसेस और लॉसेस को अगर रिकॉर्ड करूँगा तो डेबिट होगा, तो लिखूँगा बेटा मैं loss on, loss on issue of debenture account. Issue करा था इसलिए ये बुरा हाल हुआ। कितना बेटा, दस रुपए। सर डेबिट क्रेडिट बराबर नहीं आ रहा, मैंने बोला ना दो एंट्री, दो चीज एक्स्ट्रा होंगी, एक डेबिट एक्स्ट्रा एक क्रेडिट एक्स्ट्रा। सर कैसे, लॉस हुआ तो पे भी कर दिया क्या? नहीं करा ना पे, पे थोड़ी करा है। और बेटा अब सोचो एक्सपेंस हुआ है और पे नहीं किया, जैसे मान लो रेंट अगर मुझे देना और मैंने रेंट नहीं दिया तो रेंट आउटस्टैंडिंग हो जाता है ना। ऐसे ही लॉस हुआ है लेकिन लॉस अभी तक पे हुआ क्या? नहीं हुआ। कब होगा? पांच साल बाद। कब होगा? पांच साल बाद। तो इसलिए जब तक मैं ये पे नहीं कर देता दस रुपए, ये दस रुपए मेरी लाइबिलिटी बन के रहेंगे। तो इस लाइबिलिटी का नाम क्या है? इस लाइबिलिटी का नाम है premium on, premium on redemption of debenture account. कितना बेटा? दस रुपए। तो देखो बेटा नॉर्मली हम ग्रीन कलर से लिख रहे थे, अब वाइट वाइट कलर जो यूज करा है वो एक्स्ट्रा एंट्रीज हैं, बस इसी पे ध्यान देना है। यानी ये जो कह रहा था ना issue of debenture with redemption point of view, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से भी ये व्हाइट कलर की जो एंट्रीज मैंने करी हैं वो एक्स्ट्रा हुई हैं, अदर अदर कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आपको परेशान कर रही हो, ठीक है। बाकी आप बिल्कुल इशू के हिसाब से काम करोगे, वैसे ही एंट्री करोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जब जब प्रीमियम आए तो ये डेबिट और ये क्रेडिट। अब देखो आगे भी क्या होगा, आगे बिल्कुल इशू जैसे होता है वैसे ही होगा, लेकिन ये एंट्री अलग। अब आप खुद सोचो ये दस रुपए डेबिट हुए, दस रुपए क्रेडिट हुए, ये एक दूसरे की वजह से हुए। इन दोनों का, इन हरों का कोई लेना देना है, मतलब ग्रीन कलर की लाइंस का कोई लेना देना है इनसे? बिल्कुल नहीं, कोई दिक्कत नहीं, बस कंबाइंड एंट्री होगी इसकी। अगला क्वेश्चन, अगली, अगला केस क्या होगा? केस नंबर फाइव, इशू कैसे कर रहे हैं? प्रीमियम पे। कैसे बेटा? सौ प्लस पांच, एक सौ पांच, पांच रुपए प्रीमियम इशू पे, ओके। और रिडीम कैसे करेंगे? रिडीम करेंगे हम प्रीमियम पे। कैसे बेटा? सौ प्लस दस और इसकी है टेंशन, इसकी है टेंशन, और जिसकी है टेंशन उसकी एंट्री तो जरूर होगी। पहली एंट्री, ठीक है, पहली entry bank account debit to debenture application and allotment account. कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है इस एंट्री में तो, ठीक है। एक सौ पांच रुपए मांगे थे, एक सौ पांच रुपए आ गए।
दूसरी एंट्री क्या करना है, सिर्फ इसकी एंट्री करो आराम से, इसकी टेंशन जब होगी एक डेबिट और एक क्रेडिट की जगह छोड़ दो बस, ठीक है। तो इसकी एंट्री कैसे होगी कि भाई debenture application and allotment account debit, और एक स्पेस छोड़ा हमने और लिखा टू परसेंटेज debenture अकाउंट। बेटा प्रीमियम पे है पाँच रुपये प्रीमियम, तो लिखो टू सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट। कितना बेटा, एक सौ पाँच रुपये आया, सौ रुपये फेस वैल्यू यहाँ पे डाली और पाँच रुपये यहाँ पे आ गए, ठीक है। ये जब चैन से हो रहा था तो फिर से घंटी बजी, किसकी बेटा, दस रुपए की, और फिर वही होगा loss on issue of debenture account debit, ठीक है, to premium on redemption of debenture account. कितनी की टेंशन, दस रुपए, दस रुपए। कभी ये मत कर देना दोनों प्रीमियम को एक साथ, बेटा ये इनकम है और ये लाइबिलिटी, दोनों में फर्क है, नेचर समझो। और जो व्हाइट कलर का है वो टेंशन वाली एंट्री है, फ्यूचर की एंट्री है। समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है भाई? ये कंसेप्ट अगर आप ध्यान से समझ के चले गए एग्जाम में, मैं आपको बता रहा हूँ जो भी कंसेप्ट्स हैं डिबेंचर वाले चैप्टर में कंसेप्ट थोड़े कम है कंपैरिजन अगर हम करें इसका शेयर कैपिटल से। लेकिन आता क्या है बेटा इसमें, एमसीक्यू की बात करें तो थ्योरी आती है, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस की बात करें तो ये जरूर आता है, या फिर इसके अलावा अगर कोई चीज़ आएगी तो बेटा वो दो और ऑप्शन है आपके पास, या तो बेटा कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी का आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिलेगा, या फिर आपको debenture, issue of debenture other than cash, consideration other than cash वाला टॉपिक देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा भारी मात्रा में मतलब आने के चांसेस हैं इसके, ठीक है। ये कहीं से कहीं तक बाकी दो तीन कॉन्सेप्ट बताया ना मैंने न्यूमेरिकल के लिए, तो बाकी दो से ही कम नहीं है, ज़्यादा ही है बल्कि, ठीक है। और ये डिजर्व करता है, मैं एग्जामिनर होता मैं ये क्वेश्चन पूछता, और ये वाला नहीं केस नंबर सिक्स पूछता, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा स्पेशल है। चलो देखते हैं, ठीक है। मुझे तो बहुत मजा आता भाई। केस नंबर सिक्स क्या है, क्योंकि इसमें डबल वाट लग रही है बेटा, इशू भी डिस्काउंट पे कर रहे हैं तो यहाँ पे भी नुकसान नुकसान हो रहा है, और रिडीम जब कर रहे हैं तो बेटा वो भी प्रीमियम पे कर रहे हैं तो वहाँ पे भी एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है। मतलब वाट तो दोनों जगह लगी, फ्यूचर में भी प्रेजेंट में भी। तो डिस्काउंट पे कैसे, सौ माइनस चार दैट इज नाइन्टी सिक्स का इशू कर रहा है, और यहाँ पे प्रीमियम पे कैसे रिडीम हो, रिडीम हो रहा है, सौ प्लस दस दैट इज एक सौ दस, और इस दस रुपए की टेंशन है।
है ना। चलो एंट्री करते हैं, पहले पहले इशू करेंगे आराम से, उसको बाद में घंटी बजेगी, ठीक है। तो bank account debit to debenture application and allotment account, ठीक। कितना बेटा? 96, 96। दूसरी एंट्री जिसमें आता है मजा, debenture application and allotment account debit. अब बेटा ये डिस्काउंट वाली एंट्री है तो डिस्काउंट इशू का जो डिस्काउंट है चार रुपए वो भी अभी रिकॉर्ड होगा, तो क्या लिखूंगा? इशू ऑफ, इशू ऑफ नहीं, discount on issue of debenture, discount on issue of debenture account debit. अब एक डेबिट की और एक्स्ट्रा जगह छोड़ दो और लिखो टू परसेंटेज debenture अकाउंट। <coughs> अगर हम सिर्फ उसको छोड़ करके इस पे ध्यान दें तो यही एंट्री होगी बस। तो 96, 4 और 100 फेस वैल्यू आती है debenture अकाउंट में हमेशा। अब फ्यूचर वाली एंट्री व्हाइट कलर से, फ्यूचर वाली एंट्री वही सेम अभी इतनी देर से कर रहे हैं, क्या लिखेंगे? Loss on issue of debenture account debit दस रुपए और लिखेंगे to premium on redemption of debenture account, कितना? दस रुपए। तो बेटा कुल मिला के ये वाला जो है ये भारी चीज है। क्यों सर? क्योंकि बेटा यहाँ पे पता है क्या होता है, एक चीज मैं आपको और दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे होता कुछ ऐसा है, होता कुछ ऐसा है कि ये जो आपको दिख रहा है ना, ये बेटा इन दोनों ही अकाउंट को हम एक ही अकाउंट में डाल सकते हैं और उस अकाउंट का नाम क्या है? Loss on issue of debenture account, loss on issue of debenture account, यानी ये वाला अकाउंट व्हाइट कलर वाला, इसी में ही लिख सकते हैं और सीधे लिखेंगे फोर्टीन रुपीज, ठीक है। और इसी वजह से एमसीक्यू एक बन जाता है जिसमें हमसे पूछा जाता है percentage of discount on issue, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैंने आपको, अगर आप हमारी सीरीज फॉलो कर रहे हैं प्री बोर्ड की टॉप 200 क्वेश्चंस, ठीक है, टॉप 200 एमसीक्यूज फॉर प्री बोर्ड्स, तो वहां पे आपको एक क्वेश्चन ऐसा कराया था, वहां पे बच्चे ढेर हो गए थे बेटा, तो इसलिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसलिए इन सब चीज़ों का ध्यान रखो, अच्छे से पढ़ो, तभी जाके समझ में आई। कंसेप्ट की क्लैरिटी नहीं होगी ना ना एमसीक्यूज होने वाले हैं, ना ही आपसे आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो कहीं से कहीं तक कोई भी गलती मत करो और इस तरह से भाई हमने सारी चीज़ें कर ली। और भाई ऐसे ही पढ़ते रहिए, अगर आपको लगता है कि भाई आपका सी यू टी एग्ज़ाम भी आ रहा है और आपको उस चीज़ की भी टेंशन हो रही है और आप चाहते हैं कि आप सेल्फ स्टडी कर लें, ठीक है, तो बेटा आपको मैं जेन्युइनली बता रहा हूँ सेल्फ स्टडी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपको बिना क्वेश्चंस के आप मैदान में जाएंगे, आप शहीद होके आएंगे बेटा, शहीद होके आएंगे, पक्की बात है। तो इसलिए टेस्ट सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, टेस्ट सीरीज में आकर के हमारे साथ जुड़ सकते हैं आप, ठीक है। सी यू ई टी के लिए बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही मॉक टेस्ट है जैसा सी यू ई टी 2024 का आ सकता है, ठीक है, बिल्कुल उसी पैटर्न पे, उसी तरीके से, उसी तरह तरह से जो आपको सेटअप आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में आपको दिखेगा, वैसे ही आप अपने ऑनलाइन यहाँ पे एग्जाम दे सकते हैं, ठीक। और अगर आप चाहते हैं भाई हमारे साथ जुड़ना, तो आप बिल्कुल नया बैच समर्थ 2.0 आप लोगों के लिए आ रहा है, सी यू ई टी और क्लास ट्वेल्थ दोनों के लिए, मतलब एक ही बैच के अंदर आपकी सी यू ई टी की तैयारी भी होगी और क्लास ट्वेल्थ की भी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। चलिए तो आपको मैं दिखा देता हूँ कि आप हमारे साथ कैसे जुड़ सकते हैं। आप अड्डा 24/7 ऐप डाउनलोड कर लीजिए, या फिर बेटा आप कहाँ जाइए, गूगल पे जाइए और वहाँ पे सर्च करिए अड्डा 24/7.com, ठीक है। और ये वेबसाइट आपके ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑल कोर्सेज पे क्लिक करना है, राइट हैंड पे आपको अंडर ग्रेड एंट्रेंस एग्जाम दिखेगा, लेफ्ट हैंड पे आपको सी यू टी सिलेक्ट करना है जो कि यहाँ पे ऑलरेडी है, ओके। और Commerce वाले हैं तो Commerce पे क्लिक करेंगे, साइंस आर्ट्स वालों को भी बता देना आपके भाई बंधु, ठीक है। ये जो बैच है बेटा वो अक्टूबर 27 से शुरू होने वाला है, 27 अक्टूबर, ठीक है। और यहाँ पे आपको आपके सी यू टी की अगर हम बात करें, सेक्शन वन English हिंदी के जो लैंग्वेज सेक्शन है वो हो जाएगा, आपके Commerce के चारों डोमेन डोमेन हो जाएंगे, Economics, अकाउंट, बीएसटी और Mathematics. एंड कोई जनरल टेस्ट भी प्रिपेयर करा तो वो भी इसमें मिल जाएगा आपको, जहाँ पे आपको करंट अफेयर, रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड सब कुछ पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। और जो डोमेन वाली क्लासेस है वो आपके ट्वेल्थ के लिए भरपूर है, भरपूर, बिल्कुल कोई टेंशन नहीं होगी, ट्वेल्थ भी इसी से ही निकल जाएगा आपका, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको इस पर क्लिक करना है और बाय नाउ पे जाएंगे, और जो आपको प्राइस दिख रहा है इतना प्राइस पे मत करना, अभी आपको कोड बताते हैं अपन, है ना। तो बाय नाउ पे गए, बाय नाउ पे जाने के बाद आपने क्या करा बेटा, वाई डबल फाइव जीरो लगाया, कोड क्या लगाया बेटा, वाई डबल फाइव जीरो। देखो यहाँ पे सिक्स थ्री नाइन नाइन दिख रहा है, जैसे ही अप्लाई करा सिक्स टू थ्री नाइन हो गया। तो इस पे इस टाइम मैक्सिमम डिस्काउंट है बेटा, और डिस्काउंट कितना मिल रहा है, Y double five zero one thousand seven hundred fifty nine rupees के अराउंड, ओके। और मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस होंगी, आपको ई बुक्स मिल जाएंगे सी यू ई टी के लिए, जिसके अंदर आपको एम सी क्यूज़ भी भरपूर मिलेंगे, ताकि आपकी सी यू ई टी की तैयारी भी चलती रहे और आपकी जो क्लास ट्वेल्थ की तैयारी वो तो चल ही रही है, ठीक है। तो जल्दी से ज्वाइन करिए आज इसी सेशन के बाद ज्वाइन करिए, कोड लगाकर वाई डबल फाइव जीरो, और ऐसे ही पढ़ते रहिए। और भाई टॉप टू हंड्रेड क्वेश्चन की एम सी क्यू सीरीज भी फॉलो करिए। Bye bye, take care, like कीजिए इस वीडियो को, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Keep growing.